हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसा वीडियो जिसे आप देखकर अगर आप अपनी लाइफ में इसे फॉलो करेंगे तो आप खुद अपनी आने वाली परेशानियों से बच सकते हैं। तो हमारा आज का पॉइंट है भीड़ से बचो, अवॉइड the crowd place. तो सबसे पहला आता है मंदिर। जैसा कि हम सब मंदिर में पूजा पाठ करने जाते हैं और वहाँ देखते हैं कि कितनी भीड़ है, लोग एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं, किसी को बहुत जल्दी है तो किसी को ऑफिस जाना है, किसी को जल्दी से पूजा करके घर का काम देखना है। तो यहाँ कैसी श्रद्धा, लोग जल्दी के कारण एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं और वो ये नहीं समझ पा रहे हैं कि लोगों को चोट आ सकती है, वो गिर सकते हैं, उन्हें बहुत कुछ हो सकता है। तो यहाँ कैसी श्रद्धा, लेकिन फिर भी लोग उसी भीड़ में जाना पसंद करते हैं। मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि आप मंदिर ना जाएं, पूजा ना करें। मेरा ये मतलब है कि अगर आपको पूजा देना ही है मंदिर में तो उस दिन ना जाए जिस दिन में मंदिर में ज़्यादा भीड़ होती है। जैसा कि मंगलवार और शनिवार को भीड़ ज़्यादा होती है तो आप उस दिन ना जाकर बुधवार या सोमवार को जा सकते हैं। पूजा तो उस दिन भी होगी। और रविवार को तो बिल्कुल भी ना जाएं, क्योंकि उस दिन लोगों की छुट्टी होने के कारण भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। और मैं यही कहूँगी कि अगर आपकी सच्ची श्रद्धा है तो घर पर ही शांति से पूजा करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। अब जैसे कहीं प्रचार हो रहा है, कोई रैली निकल रही है, तो बच्चों को लेकर तो बिल्कुल ना जाए, क्योंकि बच्चे इस भीड़ में ज़्यादा परेशान होते हैं और उन्हें कुछ भी होने का रिस्क है। मैं खुद भी 2 बच्चों की माँ हूँ और मैं भी घूमना पसंद करती हूँ और मेरे हस्बैंड मेरी फैमिली को लेकर ऐसी जगह ले जाते हैं जहाँ भीड़ ना हो और हम अपने परिवार के साथ एंजॉय कर सकें। तो इस तरह से मैं भीड़ को अवॉइड करती हूँ। अब तीसरा आता है होटल्स। अब जैसे कि हम होटल में खाना पसंद करते हैं, कभी हमें होटल में खाना खाने का मन करता है तो हम देखते हैं कि फेमस होटल्स में भीड़ बहुत ज़्यादा होती है कभी-कभी, तो हमें वेट करना पड़ता है। तो हम क्या करते हैं, वहाँ वेट करने लगते हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। उस भीड़ से निकलकर कोई दूसरी अच्छी होटल को देखकर हम चूज़ करेंगे ऐसी जगह जहाँ भीड़ ना हो और हम अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को ले जा सकें और वहाँ अच्छे से खाना खा सकें। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है नदी स्नान। बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि हम नदी में स्नान करने जाएंगे, तालाब में स्नान करने जाएंगे तो हमें पुण्य मिल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आपके मन में सच्ची श्रद्धा से आप पूजा करते हैं तो भगवान वैसे भी आपकी सुनता है। तो ये मत सोचे कि हम भीड़ में जाकर ही स्नान करेंगे तो भगवान हमारी सुनेगा। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है मार्केट। जैसे हम कभी बाजार शॉपिंग करने जाते हैं तो बहुत लोग ऐसा होता है कि दुर्गा पूजा आता है या फिर कोई फंक्शन ऐसा आता है, कोई ओकेजन ऐसा आता है जो उसी दिन वो शॉपिंग करने जाएंगे या फिर उसके 2 दिन पहले वो शॉपिंग करने जाएंगे, तो वहाँ भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। जैसे दुर्गा पूजा मान लीजिए, तो दुर्गा पूजा में भीड़ बहुत ज़्यादा होती है शॉपिंग करने में। तो हम क्या करते हैं, मैं अपनी लाइफ में क्या करती हूँ कि दुर्गा पूजा के 2 महीने पहले मैं शॉपिंग स्टार्ट कर देती हूँ, क्योंकि भीड़ कम होती है और हम भीड़ से बच सकते हैं। तो इस तरह से मैं मार्केट में भीड़ को अवॉइड करती हूँ। अब नेक्स्ट पॉइंट आता है मैच। बहुत लोग ऐसे होते हैं जिन्हें मैच देखना बहुत पसंद होता है और मैच देखने के लिए वो जहाँ मैच हो रहा है वहाँ पे चले जाते हैं और भीड़ में बैठकर मैच देखते हैं। तो ये तो उसकी हॉबी हुई जो उसको पसंद है कि मुझे भीड़ में देखकर ही मैच देखना है। तो ऐसा नहीं है, आप अपनी फैमिली के साथ बैठकर भी घर पर मैच देख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने भीड़ को अवॉइड किया। अब नेक्स्ट आता है पिकनिक। हम जैसे न्यू ईयर आता है तो पिकनिक मनाने जाते हैं, तो पिकनिक मनाने जाते हैं तो देखते हैं कि पिकनिक स्पॉट जो फेमस होती है जगह, वहाँ भीड़ बहुत ज़्यादा होती है। तो हमें क्या करना है कि पिकनिक जो 1 तारीख को हम लोग पिकनिक मनाते हैं वो आप घर पर मनाएं। और पिकनिक अगर आपको करना ही है तो 1 तारीख के बाद जाएं, 2 तारीख के बाद जाएं, क्योंकि पूरा जनवरी तो पिकनिक आप कर सकते हैं। इसलिए मैं इस तरह से 1 तारीख को ना जाकर 1 तारीख को मैं पूरा फैमिली के साथ अपनी एंजॉय करती हूँ, पिकनिक मनाती हूँ। और जनवरी में कभी भी किसी भी दिन मैं फ्री होती हूँ तो उस दिन पिकनिक मनाना पसंद करती हूँ। तो इस तरह से मैंने इसे अवॉइड किया, भीड़ से मैंने निकल कर अपनी फैमिली के साथ एंजॉय किया। तो इस तरह से आपने देखा कि कैसे मैं भीड़ को अवॉइड करती हूँ। तो आप भी इस तरह से इसको सुनकर आप अपनी लाइफ में इसे फॉलो करें और भीड़ से बचें, क्योंकि भीड़ में जाकर आपकी लाइफ को खतरा है, आपके बच्चे को खतरा है। आप ये मत सोचिए कि मैं विसर्जन में जा रहा हूँ तो मुझे भगवान देख रहे हैं, मुझे आशीर्वाद मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर आप मन से पूजा करते हैं, मन से कुछ याद करते हैं भगवान को, तो भगवान वैसे भी आपकी सुनता है। तो मैं इस तरह से भीड़ को अवॉइड करती हूँ, आप भी भीड़ को अवॉइड करें, भीड़ वाले इलाके से बचें, भीड़ में जाने से बचें, ताकि आप और आपकी फैमिली सुरक्षित रह सके। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो पूरी तरह से इसे शेयर करें अपने पूरे ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड्स में, अपनी फैमिली मेम्बर्स में इसे शेयर करें, ताकि वो भी इस भीड़ में जाने से रुके, बचें और अपनी लाइफ को बचाएं। तो इस तरह से आप मेरे वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video.